नमस्कार दोस्तों, कैसे हो? मुझे उम्मीद है आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है, उस पर चर्चा करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि 16 मार्च में चुनावों की घोषणा हो चुकी है। दोपहर तीन बजे से 16 मार्च में दोपहर तीन बजे से चुनाव की घोषणा हो गई है और इसी के साथ ही आचार संहिता शुरू हो गई है। तो आज हम आचार संहिता को समझने वाले हैं कि आचार संहिता आखिर होती क्या है और इसके क्या-क्या परिणाम होते हैं, अब सरकार क्या-क्या नहीं कर सकती और इसके प्रभाव हम पर क्या पड़ेंगे, इन सभी चीज़ों को हम अच्छे से समझेंगे। लेकिन पहले चुनावों के बारे में कुछ चीज़ें मैं बता दूं कि चुनाव कब से शुरू हो रहे हैं, कितने चरणों में होने वाले हैं, कब इसका परिणाम आएगा। तो एक बार देखते हैं। यहाँ आप देखेंगे कि जो चुनाव है वो हमारे सात चरणों में चुनाव होने वाले हैं। आप देखेंगे यहाँ लोकसभा चुनाव है और ये लोकसभा कौन से क्रम की है तो ध्यान रखेंगे ये आठवीं क्रम की है। कब की है जी? आठवीं क्रम की। चरण पहला जो होगा वो 102 सीट इसमें होंगे और 19 अप्रैल से शुरू होंगे। चरण दो में नवासी सीटें होंगी, 26 अप्रैल से शुरू होंगे। चरण तीन में चौरानवे सीटें होंगी, 7 मई को होगा। चरण चार में छियानवे सीटें होंगी, 13 मई को होगा। और चरण पांच में उनचास सीटें होंगी, 20 मई को होगा। चरण छह में सत्तावन सीटें, 25 मई। चरण सात सत्तावन सीटें और 1 जून। और इन सब का जो परिणाम है वो परिणाम कब आने वाला है? 4 जून को आने वाला है। और ये चीज़ें टाइप नहीं हो पाई थी तो ये हमने इंडिया टीवी से एक इंडिया जो इंडिया टीवी है वहां से ये हमने ले ली है। अब आगे चलते हैं। आगे आप देखेंगे कि ये जो आचार आदर्श आचार संहिता होती है आखिर ये होती क्या है, इसको अच्छे से समझने वाले हैं कि आप यहाँ जैसे मैंने चर्चा करी थी, जिस दिन चुनाव की तिथि की घोषणा की जाती है उसी दिन क्या होती है, आचार संहिता लागू हो जाती है। अब ये आचार संहिता चुनाव के नतीजों के चुनाव के नतीजों के घोषित होने के साथ ही आचार संहिता क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। यानी अब घोषित का मतलब चुनाव के नतीजे घोषित होने के साथ ही नहीं, चुनाव नतीजे, हाँ बिल्कुल सही बात है, नतीजे घोषित होने के साथ ही आचार संहिता समाप्त हो जाती है। चुनाव के दौरान इसका पालन किया जाना जरूरी होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। आगे परिभाषा क्या है, दलों और उम्मीदवारों के लिए आचरण और व्यवहारों का एक मानक है। क्या है जी? एक मानक है जो सभी के लिए मानना जरूरी होता है। इसकी पृष्ठभूमि क्या है? तो आचार संहिता 1960 में, क्या बोलेंगे, 1960 में सभी राजनीतिक दलों द्वारा आपसी सहमति से बनाए गए क्या है भैया, नियम है, जिन्हें लागू कराने का उत्तरदायित्व राष्ट्रीय चुनाव आयोग पर बनाया गया। अच्छा, राष्ट्रीय चुनाव आयोग की अगर मैं बात करूं तो इसका जो जिक्र किया गया वो आर्टिकल 324 में किया गया। इसकी स्थापना कब हुई तो ध्यान रखेंगे 25 जनवरी 25 जनवरी 1950 को की गई थी। और 25 जनवरी को क्या मनाया जाता है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। आगे इनको जो शुरू किया गया था वो उन्नीस सौ इक्यानवे में इनको शुरू कर दिया गया था। अब आगे अगर हम चलें कि इसमें नियम क्या क्या है, भाई हमें नियम को भी समझना बहुत ज्यादा जरूरी होता है कि क्या नियम है। तो ध्यान रखेंगे प्रचार अभियान को निष्पक्ष और स्वस्थ बनाए रखना इसका सबसे पहला नियम है। देखो यानी जो हमारा चुनाव आयोग है उसका क्या उद्देश्य है कि जो निष्पक्ष है, यानी चुनाव को क्या बनाना है, प्रचार को निष्पक्ष और स्वस्थ बनाए रखना। दूसरा, सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग को रोकना है। जैसे मान लीजिए आज भारत सरकार, जैसे भारत सरकार पर पूरा सब कुछ सिस्टम है, सारे साधन हैं। जैसे मैं बीजेपी की बात करूं, वर्तमान में राजग थी, सत्ताधीन थी, उसके पास सभी साधन हैं, तो अब वो सरकारी मशीनरी का प्रयोग नहीं कर पाएंगे। जैसे ही आचार संहिता लग जाती है, वो अब अगर वो पुलिस की सिक्योरिटी भी लेते हैं तो उससे क्या करना पड़ेगा, पहले सूचित करना पड़ेगा और वहां से पुलिस बल उनको मिलेगा। आगे क्या है, ऐसा काम नहीं करना जिससे घृणा फैले, यानी ऐसा काम जिससे घृणा फैले या तनाव पैदा हो, या जाति और धार्मिक या भाषाई समुदाय के बीच में मतभेद ना हो, ऐसा हमें कार्य करना है। किसी प्रकार से भी ऐसे कोई कार्य नहीं करना है। आगे, धार्मिक स्थानों का उपयोग चुनाव प्रचार के मंच के रूप में नहीं किया जाएगा। धार्मिक संस्थान जैसे होते हैं, जैसे मंदिर है, मस्जिद है, गुरुद्वारा है, गिरजाघर है, इनका प्रयोग नहीं किया जाएगा। आगे, मतदान केंद्र के 100 मीटर, यानी जिस दिन मतदान होता है तो उस, उसमें 100 मीटर के दायरे में मतदान यानी वोट नहीं मांगना है। लेकिन मैं आपको एक चीज यहां से बता दूं, जिस दिन मतदान होता है, मतदान होने से 48 घंटे पहले क्या होता है, चुनाव प्रचार बंद हो जाता है। यह भी बात आप याद रख लेना। यानी जिस दिन वोटिंग होती है, जिस दिन आपकी वोटिंग होती है तो उस दिन वोटिंग होने से पहले यानी 48 घंटे पहले क्या हो जाता है, चुनाव प्रचार बंद हो जाता है। यह भी आपकी परीक्षा में कई बार पूछा गया है। आगे, कोई भी सरकारी योजना की घोषणा नहीं होगी। दूसरा, किसी नई योजना का क्या होगा, शिलान्यास नहीं होगा। क्या नहीं होगा भैया, शिलान्यास नहीं होगा। दूसरा, लोकार्पण यानी उस योजना को लोकार्पण नहीं किया जाएगा और उद्घाटन भी नहीं किया जाएगा। तो ये सारी सभी चीजें जो हमारे नियम आदर्श आचार संहिता में दिए गए हैं वो ही लागू होते हैं। अच्छा, इसको लागू करने का एक उद्देश्य रहता है। देखो, लोकतंत्र एक पर्व होता है भाई। भारत जो है इस समय विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र है और ये एक पर्व के रूप में भारत इसको मनाता है। तो एक बड़ा ही स्वस्थ और स्वच्छ पर्व है। आओ इसको मिलाकर एक बनाते हैं। और इसमें अगर मैं बात करूं, लगभग सत्तानवे करोड़ मतदाता इसमें भाग लेने वाले हैं। तो बड़ा ही उत्सव का पर्व है। हमारे अधिकार हैं, हम हर आदमी के नागरिक का अधिकार होता है कि वो अपनी चुनी हुई सरकार को क्या करे, सरकार में लाए और उनसे किए गए जो उन्होंने वादे किए हैं जनता से, नागरिकों से, उनको शुरू करवाए, उनको लागू कराए। ठीक है, तो यही जानकारी हमें देनी थी। आपने इन सभी चीज़ों को आसानी से समझ लिया है। हमने जो हमारे नियम थे, हमने नियम को भी पढ़ लिया है। हमने जो आदर्श आचार संहिता है वो है क्या, उसकी परिभाषा, उसकी पृष्ठभूमि क्या, इनको देख लिया। लोकसभा चुनाव कब होने वाले हैं, कितने चरणों में होने वाले हैं और इसका परिणाम 4 जून को आने वाला है। तो ये सारी चीज़ें हमने समझ ली हैं। और आपको पता है कि हम जो भी टॉपिक रहते हैं, जो भी चर्चा में मुद्दे रहते हैं, हम उनको आपके पास तक पहुंचाते हैं और निष्पक्ष पहुंचाते हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा और ऐसी ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।